Hello everyone, welcome to Knowledge Gradient Academy. मैं हूं SACHIN YADAV और आज हम डिस्कस करेंगे GATE 2022 का इंजीनियरिंग मैकेनिक्स का प्रॉब्लम जो टू मार्क्स के लिए पूछा गया था। A structure along with the load applied on it is shown in figure. इस फिगर में दिया हुआ। Self weight of all member is negligible and all the pin joints are frictionless. A is a single member that contain pin at C. जो ए ई है ये एक सिंगल मेंबर है जहाँ सी पे पिन है। लाइकवाइज बी ई जे, जो बी ई है वो भी एक सिंगल मेंबर है जहाँ पे डी पे पिन है। The member G I and F H are overlapping. जो जी आई ये मेंबर और एफ एच है वो ओवरलैप कर रहे हैं, overlapping rigid member. The magnitude of force carried by member C I is in kilonewton. C I कौन सा? ये वाला। इस लिंक के बारे में, इस लिंक में कितना लोड है। देखो ये हमारा ट्रस का प्रॉब्लम है, तो ट्रस में हमें पता है कि जो मेंबर्स के अंदर केवल या तो टेंस, टेंशन होता है या कंप्रेशन होता है। और इन्होंने क्या दिया है कि ये कुछ मेंबर्स हैं वो कंटिन्यूअस हैं, जैसे ए ई और बी ई, ये दोनों मेंबर कंटिन्यूअस हैं, बस उनमें पॉइंट्स पे लगी हुई है सी और डी पे। देखो इस प्रॉब्लम को सोल्व करने के दो तरीके हैं, या तो हम हर मेंबर के ऊपर, हर पॉइंट के ऊपर हम फोर्स निकालें कि इस मेंबर में फोर्स होगा एफ जी एच, इसमें एफ आई जी, इधर एफ एफ जी, इस टाइप से हर मेंबर में हम फोर्स निकालें और उनको बैलेंस आउट करते रहें कि इस मेंबर के अंदर इतना फोर्स है, फिर इक्वेशंस बनाएं, उनको सोल्व करें। बहुत लेंदी तरीका है और वो तरीका यूज भी नहीं करना GATE एग्जाम में, क्योंकि GATE में टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है, तो उसमें बहुत टाइम लग जाएगा। तो दूसरा तरीका है इस प्रॉब्लम को ऑब्जर्व करना है। देखो पूरा जो हमारा स्ट्रक्चर है वो इक्विलिब्रियम में है, तो जो नेट फोर्स है और नेट मोमेंट है इसके ऊपर जीरो होगा। अब हमें डिसाइड करना है कि हमें इसको कहाँ से कितना सेक्शन लेना है जिसमें हमारा जो फोर्स है जो हमें निकालना है वो फोर्स आ जाए जो हमारे पास गिवन फोर्सेज है। तो देखो हम बहुत सारे हैं, या तो हम ये कर सकते हैं कि हम स्ट्रक्चर को इतना काट लें, इस केस में ये फोर्स रहेगा, ये फोर्स रहेगा, ये दो हमारे पास गिवन है, पूरा स्ट्रक्चर इक्विलिब्रियम में है, पर हम निकालेंगे क्या, फिर किस पॉइंट के अबाउट मूवमेंट लेंगे। अगर हम इस पॉइंट के अबाउट लेते हैं तो नेट फोर्स जीरो हो जाएगा, ये फोर्स बचेगा, इससे इस मेंबर का आ जाएगा।
तो फिर उससे निकाल सकते हैं, वो भी लेंदी हो जाएगा। तो हमें एग्जैक्टली ये ढूंढना है कि हमें कहाँ से इसको कट करना है। तो देखो अब हमें निकालना क्या क्या है, हमें सी मेंबर के अंदर निकालना है। तो सी मेंबर है हमारा और हमें पता है इनके, तो हम क्या करेंगे, हम इस फ्रेम को कहाँ से कट करेंगे, हम इस फ्रेम को यहाँ से कट करेंगे, यहाँ से हम इस फ्रेम को कट करेंगे। तो मैं इस फ्रेम को एक फ्री बॉडी डायग्राम टाइप बना लेता हूँ। ये हमारा पॉइंट ई है, ये पॉइंट आई है, ये एच है और ये हमारा जी है। देखो हमने इसको यहाँ से कट किया है, तो आई पॉइंट और सी पॉइंट के बीच में, ये सी और ई के बीच में और ये डी और ई के बीच में। तो एक यहाँ पे इसको मान लेते हैं हम टी सी आई, टेंशन मान रहे हैं, सब में टेंशन है। यहाँ से मेंबर जो कट किया है वो टी ई, ई और सी, ई सी, और ये वाला फोर्स हो जाएगा टी डी ई या T E D E C and I C. ये हमारा। अब यहाँ पे हमें पता है फोर किलो न्यूटन लग रहा है इस डायरेक्शन में, और इस डायरेक्शन में हमारा कितना फोर्स लग रहा है, टू किलो न्यूटन। तो अब हम अगर इस पॉइंट के अबाउट हम मूवमेंट लेंगे पूरे इस स्ट्रक्चर का, इस पॉइंट के अबाउट ई, तो देखो जब यहाँ से लेंगे तो क्या होगा, टी ई उसी एक्सिस से पास हो रहा है तो ये जीरो हो जाएगा, टी ई डी ये भी जीरो हो जाएगा। तो हमें, हमें निकालना क्या है, टी ई सी बचेगा, ये फोर्स हमें गिवन है। तो, तो हम मोमेंट लेंगे टी, और वो हमें पता है क्योंकि इक्विलिब्रियम में है, तो T E D T E C zero हो जाएंगे क्योंकि उसी एक्सिस से पास कर रहे हैं जिस, जिस पॉइंट के अबाउट हम मोमेंट ले रहे हैं। तो बचता है T I C, T I C into perpendicular distance, ये वाला, ये अभी नहीं पता हमें, तो हम इसको ए अज्यूम कर लेते हैं क्योंकि इन्होंने ये वाला डिस्टेंस नहीं दिया हुआ, पर इसको हम ए कर लेते हैं। ये डिस्टेंस इन्होंने दिया हुआ है थ्री प्लस थ्री सिक्स हो गया, देखो ये वाला फोर्स किस डायरेक्शन में एक्ट कर रहा है, इस डायरेक्शन में। तो हमें कोई एक डायरेक्शन चूज करनी होगी जिसको हम पॉजिटिव या नेगेटिव मानेंगे। तो हम जनरली क्लॉकवाइज डायरेक्शन को पॉजिटिव मानते हैं। क्लॉकवाइज मीन्स जिस डायरेक्शन में घड़ी की सुई मूव करती है, तो ये पॉजिटिव हो गया। तो जो जो इस टाइप से मूवमेंट लगाएगा, जो जो इस पॉइंट इस डायरेक्शन में मूवमेंट लगाएगा उसको पॉजिटिव और अपोजिट डायरेक्शन को नेगेटिव। तो ये अपोजिट डायरेक्शन में लगा रहा है इस पॉइंट के, तो हम इसको negative plus four kilo newton into distance कितना है हमारा, सिक्स मीटर प्लस ये भी टू भी पॉजिटिव में ही है और परपेंडिकुलर डिस्टेंस हमें यहाँ भी नहीं पता, तो हम इसको बोल देंगे two into A is equal to zero. तो हम इस टर्म को दूसरी साइड लेके जाएंगे, T I C into A, यहाँ पे ए आएगा, is equal to twenty four kilo newton metre plus में two A kilo newton metre. अब हमें ए निकालना है। देखो ए की वैल्यू हम कैसे इस फिगर में देखते हैं, तो ये इन्होंने कंटिन्यूस लिंक बोला है, ये इन्होंने कंटिन्यूस लिंक बोला है, ये ट्रायंगल बन गई। कैसी ट्रायंगल बन गई? और ये एंगल उन्होंने देखो यहाँ पे उन्होंने स्पेसिफाई किए हैं कि ये जो ये एंगल है ये नाइन्टी डिग्री है, ये नाइन्टी है, यहाँ पे ये तीन मीटर है, ये हमें ए है ये हमारा, और ये डिस्टेंस इन्होंने two metre two metre given है, ठीक है। तो ये क्या हो गया, ये सिमिलर ट्रायंगल कंसेप्ट लगा देंगे कि this distance two metre upon ये side perpendicular upon base is equal to four metre by three metre. तो यहाँ से हम ए की वैल्यू कैलकुलेट कर लेंगे, कितनी आ जाएगी, ए की वैल्यू आ जाएगी six by four one point five metre. अब यहाँ से हमें ए की वैल्यू मिल गई है, तो हम ये वैल्यू पुट कर देंगे, T I C is equal to twenty four plus two into one point five upon one point five.
Two into one point five three हो गया, twenty four, twenty seven upon one point five, और ये आएगा किलो न्यूटन में। तो ट्वेंटी सेवन और वन पॉइंट फाइव को करेंगे तो आ जाएगा एटीन किलो न्यूटन। हमने किलो न्यूटन में ही फोर्स को रखा है, तो आंसर भी हमारा कितना आएगा, T I C eighteen kilo newton. अब ये इम्पोर्टेंट है कि डायमेंशन क्या उन्होंने बोला है, जो यूनिट बोल रहे हैं कि इंटीजर टाइप है, तो जो मेंबर में कितना फोर्स है, तो इन्होंने किलो न्यूटन में पूछा है, तो हम यहाँ पे कर देंगे एटीन। अगर उन्होंने न्यूटन में पूछा होता तो हमें करना होता एटीन थाउजेंड, तो ये हमेशा ध्यान रखना है, eighteen thousand. Thank you guys, thanks for watching this. अगर आपको कंटेंट पसंद आता है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.